पेरू तुमें भीशन धमा के मारे हेजबुल्ला के 30 कमांडर इरान पर इसराइल हमला कब करेगा इसका अंदाजा लगाना बहुत मुश्किल है लेकिन इस वक्त दक्षणी लेपनान में जिस तरह से हेजबुल्ला के लड़ाकों पर इसराइली वायू सेना भीशन हमले कर रही है उससे साफ हो चुका है कि इसराइल चाहता है कि जिस वक्त वो इरान पर बड़ा हमला करे उस वक्त हेजबुल्ला की तरफ से इसराइल पर बड़े हमले ना हो पाएं और इसी लिए इसराइली वायू सेना और पैदल सेना दक्षणी लेबनान के गाउं से लेकर के शेहरों पर सबर्दस्त हमले कर रही है अगर हम पिछले 18 घंटे की बात करें तो इसराइल ने लेबनान की राजधानी बेरूत में अंधा धुंद हवाई हमले किये हैं जबर्दस्त बम धमाके से पूरा बेरूत शहर बारूत की आग में भस्म हो रहा है इसराइल के हमलों से ये बिल्कुल साफ हो चुका है कि हिजबुल्ला को जबर्दस्त नुकसान हो रहा है इसराइली वायू सेना ने F-35 और F-15 जेट से रात भर बेरूत और उसके आसपास बड़े हमले किये हैं बेरूत के दक्षनी उपनगर दहिया में सबसे जादा हवाई हमले इसराइली वायू सेना ने किये हैं खबर के मताबिक सुबह 3 बजे तक इसराइल ने तहिया में 9 बड़े एर स्ट्राइक किये और इस हवाई हमले में हिजबुल्ला को भारे नुकसान भी हुआ है दावा तो यहां तक किया गया कि महस 6 मिनट के भीतर ही बेरूद और आसपास के इलाकों पर आईडियप के लड़ाकू विमानों ने 20 से जादा हवाई हमले किये हैं कुछ दावों के मताबिक महस 30 मिनट के अंदर ही इसराइली वायू सेना ने 100 तन से भी जादा बंप और मिसाईलें बेरूद और आसपास के इलाकों पर दागी हैं इसके अलावा इसराइल ने हेजबुल्ला की हत्यार सप्लाई लाइन को काटने के लिए सीरिया से लगती लिबनान की सीमा पर बहुत बड़ी एर स्ट्राइक की है जिसमें हेजबुल्ला और सीरिया के लड़ाकों को जबरदस्ट नुकसान होने की खबर है हिजबुला के कमांड सेंटर, हथ्यारों के भंदार और खास सुरंगों को जुझ जुञ कर तबाह किया जा रहा है इस्राइली सीना का दावा है कि उसने हिजबल्ला की हत्यार, मिसाईल और रॉकेटों से भरी धाई सो मीटर लंबी सुरंगों को हवाई हमले में पूरी तरह से नेस्ट नाबूद कर दिया है חיסול של נשראלה, זה שלב חשוב מאוד, אבל זה לא הכל אנחנו נפעיל את כל היכולות שיש לנו ואם מישהו לא הבין בצד השני מה הכוונה כל היכולות, זה כל היכולות वादेम חלק माअमच הזה, तरह שלנו, זה लाखजिर तोश्वי הצफ़ों लबते हवोर अखजरत तोश्वי הצफ़ों लबतेम से लाइं, अनकम नहीं मुछनें लासोट इसराइली सीना का दावा है कि उसने लिबनान में हिजबल्ला को कमजोर करने के लिए समीनी जंग बेहत तेस करती है इस वक्त इसराइल की सीना के पैदल सैनिक, मारकावा टैंक और बखतर बंद लड़ाकू वाहनों के साथ दक्षणी लिबनान में चुन चुन कर हिजबल्ला के अड़ों और ठेकानों पर हमले कर रहे हैं दक्षणी लिबनान से सटे उत्तरी इसराइल के शहरों और गाउं पर हिजबल्ला के लड़ाके इनी इलाकों में खौफनाग हमले कर रहे हैं हिजबल्ला ने पहली बार एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें दावा किया गया कि कैसे हेजबल्ला के लड़ाके जुन जुन कर अब इसराईल के ग्राउन पुर्सिस पर जान लेवा हमले कर रहे है हेजबल्ला के इस वीडियो में जो दावी किए गए हैं वो वाक dulisドण करने वाले हैं कि ये इस्राइली सैनिक उस वक्त मारे गए जब इस्राइली सैनिक लिबनान के अलदीसा और मरान एल रास में हेजबुला के लड़ाकों पर हमला कर रहे थे हizbullah ने तावा ये भी किया कि उसने IDF पर हमला करके इसराइल के 76 सैनिकों को खायल कर दिया है जिसकी वज़े से इसराइल समीनी हमले रोकने के लिए मजबूर हुआ है खबर ये भी है कि लिबनान के अलादीसा में हizbullah ने इसराइल पर दो सर्फेस तो सर्फेस मिसाइल इन्दागी है जिसे इसराइल के ऐर डिफेंस में तबाह कर दिया है हizbullah के हमलों से इसराइल के मिनाशे, कार्मेल और हमी फ्राइस इलाको में मिसाइल की वज़े से लगातार साירन बजजने की खबने भी अरही है जिसलोगत हमकुमी में עומק लिबी बमशपोत गी बोरेनो שנפלो היום בלבנון हशे मिकुम दमाम यहीजी खिखम बरूख हम बात्सुमा अर्मा कशा नגד सיר הרשע של איראן שמבקש להשמיד אותנו זה לא יקרה, כי נעמוד יחד, ובעזרת השם, ננצח יחד נחזיר את חטופנו בדרום, נחזיר את תושבינו בצפון, נבטיח את נצח ישראל तेज होती जंग के बीच, खबर ये भी आ रही है कि लेबनन की तरफ से हिजबुला लड़ाकों ने इसराइल पर 25 रॉकेट से हमले कर दिये हैं टाइम्स ओफ इसराइल के मताबिक, इसराइल के कैलेली में सैरन की आवाजیں सुनाई दे रही है IDF के मताबिक, उन्होंने हिजबुला के कई रॉकेट्स को एंटरसेप्ट कर लिया है 5 अक्टूबर से अब तक हिजबुला की ओर से इसराइल पर 110 रॉकेट्स से हमला किया जा चुका है इधर इसराइली सेना का साफ कहना है कि वो हिजबुला की लीडर्शिप और टॉप कमांडरों को जिन्दा नहीं छोडेंगी हम आपको ये भी बता दें कि इसराइल के प्रधानमंत्री नितनियाहू ने ये भी दावा किया है कि इस वक्त इसराइल अपने दुश्मनों के साथ साथ फरंट पर जंग कर रहा है इधर इसराइली सेना के चीफ ने दावा किया है कि हम लगातार हिजबुला को भारे नुकसान पहुँचा रहे हैं आईडियफ की तरफ से जो दावा किया गया है जराइल से भी जान लीजिए आईडियफ के मताबिक 440 हिजबुला लड़ा के अब तक मारे गए हैं जबकि हिजबुला के 2000 ठेकानों को तबाह किया जा चुका है हालिया हमलों में इसराइली सेना ने नसरल्ला और उसके उत्तराधिकारी हाशेम साफिदीन और वेपन सलाकार मुहमद अनीसी सहित खरीब 30 टॉप कमांडरों को मार डाला गया वहीं आईडियफ ने बताया कि पिछले पांच दिनों में हिजबुला के 440 लडा के मारे गए हैं इसराइली हमलों में अब तक लेबनान में 2000 से जादा लोगों की मौथ हो चुकी है इन में से जादा तर पिछले दो हफ़ते में ही मारे गए हैं दक्षणी बेरूत का ये वीडियो देखिए इस वीडियो में इसराइली वायू सेना पर आरोप लगा है कि उसने बेरूत के दक्षणी उपनगरों में चल रही बंपारी में लेबनानी अलमनार टीवी स्टूडियो को निशाना बनाया है साल 2006 के बाद से इसराइल ने अलमनार कारियलयों पर पहली बार हमला किया है अभी ये पता नहीं चला है कि लेबनान के अलमनार टीवी स्टूडियो पर हुए हमले में किसी की जान गई है या नहीं लेकिन अलमनार टीवी स्टूडियो को भारी नुकसान जरूर हुआ है अजराइलिस वक्त बेरूत में हर उस जगे पर हमला कर रहा है जहां उसे लग रहा है कि हजबुल्ला उस जगे का फाइदा उठा सकता है बेरूत में भग्दाट, हवाई हमले पर हाहका בתור הערכת מצב שקיימנו, היום הוחלט על התקון ההנחיות לעורף כך שהתאפשרו התקהלויות של עד אלפיים איש מאזור הקרמל דרומה האופן בו נגיב למתקפה הנפשט יהיה באופן, במקום ובזמן שנחליט בהתאם להנחיית הדרג המדיני इसराइल ने पहली बार लेबनान के उत्तरे इलाके पर भी हवाई हमला शुरू कर दिया है इसराइली सेना ने राध ट्रिपूली के बिद्दावी इलाके में फिलिस्तीनी शर्नार्थी कैम्प के पास इमारत को निशाना बनाया है इस हमले में हमास के मिलिटरी विंग अलकासिम के नेता साइद अतलाह अली की मौत हो गई है उसके परिवार के तीन और लोग भी मारे गए हैं अमेरिकी मीडिया के मताबिक 17 सितंबर के बाद से लेबनान से तीन लाक लोग सीरिया भाग गए है वहीं लेबनान सरकार ने बताया कि साल भर में 12 लाक से जादा लोगों ने लेबनान छोड़ दिया है इस बीच इसराइल के हवाई हमले में लेबनान को सीरिया से जोड़ने वाला हाईवे टूट चुका है इसराइल ने बेरूत एरपोर्ट से सिर्फ एक किलोमेटर दूर पर भयंकर एर स्ट्राइक की है जिसकी वजह से विदेशी नागरीकों के होश उड़ने शुरू हो गए हैं जर्मनी अपने नागरीकों को तेजी से निकाल रहा है उस्ट्रिलिया ने रात भर में लेबनान से अपने 407 नागरीकों को बाहर निकाल लिया है अमेरिका, चीन, फ्रांस और ब्रिटेन भी अपने काफी नागरीकों को हवाई जहाजों से सुरक्षित स्थानों पर पहुँचा रहा है कुल मिलाकर बेरूत उस बारूदी जंग में बुरी तरह से जल रहा है जहाँ अब कोई भी सुरक्षित नजर नहीं आ रहा सवाल है कि क्या इसराइल आज रात ही हमला करने जा रहा है और अगर इसराइल हमला करता है तो इरान में वो किस जग है अटेक करेगा नेतर न्याहों के दिमाग में क्या चल रहा है इसे जानने के लिए पूरा इरान ही नहीं पूरी दुनिया बेचैन है इसलिए ये ऐसे युद्ध की चिंगारी है जो पूरी दुनिया को जला सकती है ये बात पुतिन भी जानते है और बाइडन भी इस युद्ध की शुरू होने से पहले कई अक्टर शामिल हो चुके हैं एक तरफ एरान बनाम इसराइल है तो दूसरी तरफ बाकी अक्टर्स में अमेरिका है रूस है साओधी अरब है लेबनान है इराक है सीरिया है यमन है तुर्की भी इस युद्ध से अच्छूता नही इस वक्त इरान और इसराइल में ऐसी मीटिंग हो रही है जो सिर्फ और सिर्फ युद्ध को और तेज करेंगी पैंटगन से लेकर इसराइल के वार रूम तक घंटो मीटिंग हुई है और अब भी चल रही है तहरान को जवाब देने के लिए क्या अमेरिका भी इतने ही प् और बाइडन वाइट हाउस के स्टाफ की शादी में है और बाइडन अब पार्टी मोड में आ चुके हैं ये बारूद वर्सिस बारात वाली तस्वीर है जिसे पूरी दुनिया देख रही है वैसे बाइडन ने सेंटरल कमांड के जनरल माइकल कुरिला को तेलवीव बहुत सोच समझ कर भेजा है इस के पीछे अमेरिका का एक बड़ा मेसेज है मेसेज ये कि अगर इरान और इस्राइयल का युद हुआ तो अमेरिका इस्राइल के साथ ख़ड़ा होगा जबकि दूसरी तरफ पुतिन पूरी तरह इरान की धाल बनकर खड़े होंगे या कहे कि अरान भी दुनिया में एक मल्टी पोलर यानी बहु धुर्वे सिस्टम चाहता है यानी अमेरिका की दादागीरी नहीं चलेगी ये रूस और इरान दोनों बताना चाहते हैं तहरान में हमास प्रमुक इसमाइल हानिया और लिबनान में हिजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला के हत्या के बाद फुतिन ने अपने सबसे शीर्ष प्रतिनी दी इरान भेच चुके हैं ये नेतन याहू को भी बड़ा पैगाम है और बाइडन को भी बहुत खतरनाक मेसेज है इसराइल अब कैसे वार करेगा और इरान फिर कैसे जवाब देगा इस दशक में दुनिया के लिए सबसे खतरनाक वक्त आ चुका है 2022 रूस ने युकरेन पर हमला करके पूरे यॉरप को डरा दिया अमेरिका तक धबरा गया 2023 हमास ने इसराइल पर हमला करके पश्यमेशिया का सबसे खतरनाक युद चेर दिया लेकिन 2024 सवाल है कि क्या इरान और इसराइल का युद हुआ तो वल्ड वार शुरू हो जाएगी यानी 2022 में तो दुनिया वल्ड वार से बजग गई 2023 में भी गज़ा युद के बाद विश्मिद नही हुआ ऐसे में का 2024 सबी जंगो का बायलिंग पॉइंट बनेगा और इरान इसराइल युद के साथ विश्मिद भी शुरू हो जाएगा अब्तकाराती अलाँ वजूद दारे तवस्ट बगए चिश्वराई मनतके और बगए अज़राई फरा मनतके मा बे मश्वरत हाई खुदमून बा उन किशवर हा एदामा खाहीं देए अमली यक अक्सल अमली खाहएद बूद दो एरान बे सुरत मतनासिब और मशाबह एरान के मिसाल पावर से इसराईल बहुत ज़्यादा घबराया हुआ है ये बात बाइडन और पुतिन दोनों जानते है इरान ने जिस तरह से इसराईल पर हमला किया उसे तीसरे विश्यूत की दस्तक के तोर पर देखा जा रहा है इरान की नई मिसाइल खैबर शिकन, फतेह और खुर्रम शहर फोर पर इसराईल का पूरा फोकस है ये टेकनॉलिजी के मामले में इरान की बहुत ही खतरनाक मिसाइल मानी जाती है इन में से खुर्रम शहर फोर की रेंज दो हजार किलो मीटर है और ये डेड़ हजार किलो तक का वार हेड ले जा सकती है इसलिए इरान का जवाब भी फौरान आएगा और दो गुनी ताकत से आएगा अब देखना है कि अगले 24 घंटों में इरान और इसराइल के बीच क्या होता है दोनों की तैयारी पूरी है अलग कि अगला एक्शन क्या होगा इसका पूरा कंट्रोल इसराइल के पास है